अरे वो भैया यू कहाँ है? ये क्या चल रहा है भाई?
दोस्तों, ये जो SCORPIO n आपने देखी जो खुद एक झरना बन गई है, ये SCORPIO n है मशहूर यूट्यूबर ARUN PANWAR की। ARUN PANWAR मस्त अपनी SCORPIO को लेकर गए थे पहाड़ों पर एंजॉय करने। रास्ते में उन्हें एक झरना दिखाई दिया तो उन्होंने सोचा क्यों ना इसकी स्को-, अपनी SCORPIO को नेचर के द्वारा वॉश करवाया जाए। पर जल्दी ही ARUN PANWar की वो खुशी गम में बदल गई, क्योंकि जितना पानी SCORPIO के ऊपर झरने से आ रहा था उतना ही पानी SCORPIO के अंदर भी आने लगा झरना बनकर। ARUN PANWar चौंक गए और उन्होंने जल्दी से अपनी SCORPIO को वहाँ से निकाल लिया। अब सोचने वाली बात यह है कि पानी लीक आखिर हुआ कैसे। तो दोस्तों, ये पानी लीक हुआ सनरूफ के पास से। हो सकता है कि सनरूफ शायद सही से बंद ना हुई हो, या उसकी फिटिंग सही से ना हो, या उसमें कोई डिफेक्ट हो जो पहले से ही आया हो। खैर, ऐसे पानी आना गाड़ी के इंटीरियर को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है, ख़ासतौर से इलेक्ट्रॉनिक्स को। और SCORPIO में तो रूफ माउंटेड स्पीकर्स भी हैं, तो ऐसे पानी आना बहुत बड़ा नुकसान साबित हो सकता है। जब ARUN PANWar अब जो भी एक्शन लेंगे उसके बारे में मैं आपको वीडियो के थ्रू ज़रूर बताऊंगा, ताकि आप लोगों को भी पता चल सके कि ऐसी सिचुएशन में क्या स्टेप लेना चाहिए। और ऐसी वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। SCORPIO n की बहुत ज़्यादा डिमांड है, इसका वेटिंग पीरियड भी लगभग 55 से 60 वीक का है। अब मुझे लगता है कि इस इंसिडेंट से लोगों का मन तो एक बार ज़रूर बदलेगा SCORPIO n खरीदने से पहले। mahindra को आगे आकर इसका सॉल्यूशन देना चाहिए ताकि लोगों में SCORPIO n को लेकर गलत मैसेज ना जाए। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.
भाई अभी मैं इतनी मस्त वादियों के बीच हूँ, यहाँ मेरे को एक झरना दिख गया। चलो एक बार अपनी SCORPIO को धोता हूँ, इसमें मजा आ जाएगा। फ्री फंड में नेचुरल वॉश हो जाएगी अपनी गाड़ी। सनरूफ बंद कर लेता हूँ, सनरूफ में पानी वानी आ जाए। ये मजा आ गया भाई, ये मजा आ गया। आ, मस्त हो रही है हमारी गाड़ी। अरे वो भैया यू कहाँ है? ये क्या चल रहा है भाई? अरे भाई झरना तो गाड़ी के भीतर। और ये भैया क्या, ये कहाँ स्पीकरों में से पानी, क्या है ये?